Hello everyone and a warm welcome to Achievers YouTube channel.
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Achievers के यूट्यूब चैनल पर। तो कैसे हो दोस्तों, मैं आशा करता हूं कि आप लोग अपने लाइफ को काफ़ी अच्छी तरीके से एंजॉय कर रहे हो। आज मैं आप लोग के समक्ष History का एक काफ़ी शानदार टॉपिक को लेकर आया हूं, जो एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है, जिससे एग्ज़ाम में क्वेश्चन पूछे ही जाते हैं और ये हमारे लाइफ से भी संबंधित है, हमारे जीवन से भी संबंधित है। हम कैसे बने, हमारा पूर्वज कैसा रहा, हम लोग पहले किस तरीके से लाइफ को जिए, कैसे हर कुछ को खोज किए, तो वो सारी चीज़ को मैं आज बताने वाला हूँ। और उस चैप्टर का नाम जितना मैं बोला हूँ उससे आपको रियलाइज हो गया है, ये है प्रस्तर युग आदिम मानव। ये चैप्टर है और इसको हम लोग आज पढ़ने वाले हैं। I hope आप लोग काफ़ी इंजॉय करोगे। तो ठीक है, बने रहें वीडियो को लास्ट तक। स्टार्ट करते हैं। तो जो ये प्राचीन इतिहास है वो कैसे हुआ, तो इसका स्रोत कुल तीन है। एक है प्रगति प्रागैतिहासिक काल, आदि ऐतिहासिक काल और ऐतिहासिक काल। तो जो प्रागैतिहासिक काल था उसमें लिखित साक्ष्य नहीं है और वही पाषाण काल के रूप में जाना जाता है। और आदि ऐतिहासिक काल जिसमें लिखित साक्ष्य है पर पढ़ा नहीं जा सका है, तो ये हड़प्पन सभ्यता के नाम से जाना जाता है। और ऐतिहासिक काल है जिसका लिखित साक्ष्य भी उपलब्ध है और उसको पढ़ा भी जाया है, तो ये वैदिक काल से आगे का सभ्यता को ऐतिहासिक काल। तो ये तीनों के बारे में हम काफ़ी एक्सप्लेन करके पढ़ेंगे। तो जो ये प्रागैतिहासिक काल है तो उसे कहते हैं जिस समय के स्रोत केवल पुरातात्विक है, लिखित स्रोत नहीं है। अर्थात इतिहास का वह कालखंड जिसका सिर्फ पुरातात्विक स्रोत मिला है, लिखित स्रोत यानी साहित्यिक स्रोत नहीं मिला है, उस कालखंड को पुरातात्विक काल कहते हैं। उदाहरण के लिए भारत के इतिहास में जो पाषाण काल अर्थात पत्थर का प्रयोग का काल है, उसे हम लोग प्रागैतिहासिक काल के रूप में जानते हैं। वहीं आदि ऐतिहासिक काल क्या है वो देखते हैं। तो इतिहास का वह कालखंड जिसके पुरातात्विक स्रोत हैं और लिखित या साहित्यिक स्रोत भी मौजूद हैं, लेकिन उन साहित्यिक या लिखित स्रोत को अब तक पढ़ा नहीं जा सका है, ऐसे काल को आदि ऐतिहासिक काल कहते हैं। उदाहरण के लिए हड़प्पन या सिंधु घाटी सभ्यता है, क्योंकि सिंधु घाटी सभ्यता में लिपि मिली है पर अभी तक उस लिपि को हम लोग पढ़ नहीं पाए हैं, इसलिए सिंधु घाटी संस्कृति को हम आद्य ऐतिहासिक सभ्यता के रूप में जानते हैं। अब फाइनली आता है ऐतिहासिक काल। तो ऐतिहासिक काल वह काल है जिसमें पुरातात्विक साक्ष्य मिले हैं तथा लिखित साक्ष्य भी मिले हैं और लिखित साक्ष्य को पढ़ा भी गया है। उदाहरण के रूप में वैदिक काल में वेदों के माध्यम से उस काल की जानकारी मिलती है और फिर बौद्ध काल, जैन काल, मौर्य काल, सभी ऐतिहासिक काल में ये आता है। तो इस तरीके से हम प्राचीन भारत को तीन भागों में बांटते हैं। तो आज का जो चैप्टर है वो बेसिकली प्रागैतिहासिक काल पर संबंधित है। इसके संबंध में भारत में सबसे पहले कोई अध्ययन किया था तो वह रॉबर्ट ब्रूसफुट थे। उनके द्वारा ही भारत में सर्वप्रथम प्रागैतिहासिक काल का शोध का विषय बनाया गया और इस दिशा में भी खोज की गई। अगर बात करें वैश्विक स्तर पर तो 1820 में जॉर्गेनस थॉम्सन के द्वारा पाषाण काल के रूप में इसे विभाजित किया गया और इसे तीन भागों में बांटा गया, पाषाण काल, कांस्य युग और लौह युग के रूप में बांटा गया। अब बात करते हैं पाषाण काल, कांस्य युग एवं लौह युग ये कैसे बांटे जाते हैं, तो इसको हम समझते हैं। तो किसी काल विशेष में मानव द्वारा अपने जीवन के सुविधाओं के लिए विभिन्न प्रकार के धातु और अस्त्रों का प्रयोग किया जाता था। उस काल में मानव के द्वारा विभिन्न टाइप का जो धातु और अस्त्र का प्रयोग किया जाता था। जिस काल में मानव द्वारा अपने जीवन के उपयोग के लिए पत्थरों का यूज होता था, पत्थरों का यूज किया गया, उस काल को पत्थर काल, स्टोन एज यानी पाषाण काल कहा गया। वही जिस प्रकार से जिस काल में मानव ने अपने जीवन के उपयोग के लिए कांस्य धातु का प्रयोग किया, उस काल को कांस्य युगीन ब्रॉन्ज एज कहते हैं। जैसे सिंधु घाटी सभ्यता को उठा लीजिए तो सिंधु घाटी सभ्यता में कांस्य का यूज हुआ था, इसलिए सिंधु घाटी सभ्यता को कांस्य युगीन सभ्यता भी कहा जाता है। वहीं वह काल जिस काल में मानव ने लोहे का प्रयोग किया, वह काल को लौह युग यानी आयरन एज कहलाया। भारत में उत्तर वैदिक काल से लौह युग का शुरुआत हुआ, उत्तर वैदिक काल से लौह युग का शुरुआत हुआ। इस तरीके से प्राचीन भारत में लोगों के द्वारा प्रयोग में की गई धातुओं के द्वारा तीन भागों में बांटा गया। अगर भारत में पुरातात्विक विभाग की बात की जाए तो भारत में पुरातात्विक विभाग का जनक अलेक्जेंडर कनिंघम को माना जाता है और इन्हीं पुरातात्विक शोध पर आधारित है हमारा पूरा का पूरा पाषाण काल। तो अब देखते हैं पाषाण युग के बारे में। तो इतिहासकारों के अनुसार इस सभ्यता का उद्भव एवं विकास प्रतिनूतन काल में हुआ और इस युग को तीन कालों में विभाजित किया गया। स्टोन एज को तीन कालों में विभाजित किया गया। पूरा पाषाण काल जो इसको पैलोलिथिक एज बोलते हैं, मध्य पाषाण काल मिसोलिथिक एज और नव पाषाण काल यानी नियोलिथिक एज कहते हैं। तो पूरा पाषाण युग को इसे तीन उपभागों में विभाजित किया गया। मतलब इसको अपने तरीके से पढ़ने के लिए, अपने तरीके से समझने के लिए इसको तीन उपभाग में बांटा गया, जिसमें निम्न पूरा पाषाण काल, फिर मध्य पूरा पाषाण काल और उच्च पूरा पाषाण काल, ये तीन उपभाग में बांटा गया। तो पहले देखते हैं निम्न पूरा पाषाण काल। तो इसका जो था वो पांच लाख ईस्वी पूर्व से पांच हजार पचास हजार ईस्वी पूर्व के बीच में ये इसका टेन्योर था। तो इस काल में मानव का जो जीवन था वो अस्थिर था, मतलब कभी यहाँ तो कभी वहाँ, मतलब एक घुमंतु भाटिया की तरीके से लाइफ को जीते थे, कभी यहाँ रह रहे हैं तो कभी वहाँ रह रहे हैं, मतलब कोई निश्चित निश्चित स्थान इनका रहने का नहीं था। और इसी काल में अग्नि का आविष्कार हुआ था, लेकिन ये बृहत मात्रा में नहीं हुआ था, नॉर्मल वे में थोड़ा सा हुआ था। मानव समूहों में शिकार कर अपना भोजन संग्रह करता था। उस समय जो मानव समूह जो अपने जीवन यापन के लिए शिकार करके अपना भोजन इकट्ठा करते थे, उसमें जो मुख्य औजार था वो कुल्हाड़ी था, हस्तकुठार यानी हैंड एक्स, बिदारनी और खंडक था। ये इस टाइप का जो था आपका शस्त्र था लोगों का। जैसे कुछ भी खाना बनाना हो, मीट खाना हो या तो उसको फाड़ना चीरना या फिर कुछ भी काम करना हो तो इस तरीके का उसका औजार था। किसी जानवर से लड़ना भी हो तो इसी टाइप के औजारों से वो लोग लड़ते थे। तो ये औजार के थ्रू ही उनका पूरा लाइफ, जो भी कुछ काटने से, जिस तरीके से अभी हम लोग काटने के लिए घर में चाकू रखते हैं और बहुत प्रकार के आइटम रखते हैं, तो उसी तरीके से उस समय के पत्थरों से ही उसका अलग अलग नाम था, बिदारनी, उस टाइप का चीज से यूज किया जाता था। अब प्रमुख स्थल, उसका स्थल कौन कौन था जिसमें जो लोग यहाँ रहे थे तो उस स्थल का है। तो कश्मीर में थार, बेलन घाटी यानी मिर्जापुर जो कि उत्तर प्रदेश में है, भीमबेटका गुफाओं में, सोहन नदी घाटी में, तो ये इस जगह पे ये लोग रहते थे। तो नर्मदा नदी नदी घाटी पास भीमबेटका के गुफाओं से मानव निवास की जानकारी मिलती है और यहाँ से चित्रकारी का प्राचीनतम साक्ष्य भी मिलता है ये भीमबेटका की गुफाओं से।
अब देखते हैं मध्य पूरा पाषाण काल, जिसका टेन्योर था पचास हजार ईस्वी पूर्व से चालीस हजार ईस्वी पूर्व। तो इसमें क्या हुआ था, अग्नि का प्रयोग व्यापक पैमानों में किया जाने लगा और इस काल को फलक संस्कृति भी कहते हैं। इस काल में पत्थर के गोले वटिकसम उद्योग से वस्तुओं का निर्माण हुआ। मुख्य औजार जो था वो फलक था, वेदनी, छेदनी और खुरेचनी। तो वो खुरेचने वाला को खुरेचनी बोल दिया गया, वेदन करने छेद करने वाला को वेदनी बोल गया, छेदनी भी बोल गया और फलक। तो उस टाइप का कुछ अस्त्र शस्त्र होता था, जिसको अभी हम लोग डिराइव उतना कर नहीं पाएंगे कि किस तरीके से उसका बेधनी होता था, किस तरीके से खुरेचनी होता था। और जो मध्य पूरा पाषाण काल में था प्रमुख स्थल वो था मिर्जापुर, यानी उत्तर प्रदेश का, नेवासा जो कि महाराष्ट्र का था, और उड़ीसा, यानी इस, इस जगह में लोग उस समय रहा करते थे। फिर आता है उच्च पूरा पाषाण काल, जिसका टेन्योर था चालीस हजार ईस्वी से दस हजार ईस्वी पूर्व। इस काल की दो प्रमुख विशेषता थी, एक नए चकमक उद्योग एवं आधुनिक मानव होमोसेपियंस का उदय। मतलब कि मानव के पास समझदारी आने लगा कि किस चीज को किस तरीके से करते हैं। तो इस समय आधुनिक मानव होमोसेपियंस का उद्भव हुआ। और सबसे पुरानी चित्रकारी प्रमाण भीमबेटका काल इसी काल में मिला है। जो प्रमुख औजार था वो फलक, तक्षणी यानी ब्लेड्स और ब्रूनिस सल्क हुआ करता था। प्रमुख स्थल बीजरपुर, इनगांव जो कि महाराष्ट्र में, और बेलन नदी घाटी सभ्यता उसी समय, बेलन नदी घाटी उसी समय मिला, जहां से हड्डियों की बनी हुई एक मूर्ति मिली है जो कि किसी महिला की लगती है, जिसको मातृदेवी भी कहा जाता है। तो बेलन नदी घाटी का यही इंपॉर्टेंस है। एग्जाम में क्वेश्चन पूछ देता है कि बेलन नदी घाटी पूछता है कि मातृदेवी की प्रतिमा कहाँ से मिली, तो ये बेलन नदी घाटी से ही हड्डियों की बनी एक मूर्ति मिली जो किसी महिला का प्रतीत होता था, जिसको मातृदेवी कहा जाता था। अब बात आता है मध्य पाषाण काल। ये तो था तो आपका ये पूरा पाषाण काल का पूरा मतलब ये तीन उपभाग था। अब सेकेंड आता है मध्य पाषाण काल। तो अब मध्य पाषाण काल के बारे में पढ़ते हैं। तो इसका जो टेन्योर था यानी समय अवधि था वो 9000 ईस्वी पूर्व से 4000 ईस्वी पूर्व था, जिसमें आदमगढ़ मध्य प्रदेश एवं बागोर राजस्थान में पशुपालन की प्राचीनतम साक्ष्य प्राप्त हुए हैं। मतलब पशु को लोग उस समय पालने लगे। आदमगढ़ और बागोर, आदमगढ़ जो मध्य प्रदेश में है और बागोर जो राजस्थान में है, वहां से पशुपालन का प्राचीनतम साक्ष्य मिला है। इस काल में सूक्ष्म पाषाण फलक का उद्योग था।
और मुख्य औजार वो था, वो पत्थर के बहुत छोटे-छोटे औजार थे, वो जो मैं आप-, आपको पहले फोटोज दिखा चुका हूँ। और प्रमुख स्थल था मध्य प्रदेश में आदमगढ़, होशंगाबाद और भीमबेटका, भीमबेटका जो कि भोपाल में है मध्य प्रदेश में, और बघोर सिद्धि के पास। राजस्थान में आपका बघोर हो गया, गुजरात में लंघनाज हो गया, और उत्तर प्रदेश के महागढ़ मेजा और सराय नाहर जो कि प्रतापगढ़ में था। सराय नहर और महदहा का भी इंपॉर्टेंस है कि यहाँ से मनुष्य की हड्डी की अवशेष मिले हैं, यहाँ से मिट तथा यहाँ से मिट्टी के बर्तन एवं गड्ढे में बने चूल्हों का भी प्रमाण मिला है। और आदमगढ़ और बागोर का भी कुछ इंपॉर्टेंस है। तो आदमगढ़ इन दोनों स्थानों से, आदमगढ़ और बागोर से, इन दोनों स्थानों से पशुपालन का प्राचीनतम साक्ष्य मिला, जो ऊपर हम डिस्क्राइब कर चुके हैं। और बिहार में आपका पायसरा और मुंगेर भी इंपॉर्टेंस रखता है। तो मध्य पाषाण काल से मनुष्य को आग का प्रयोग की जानकारी हो गई। अब आता है नवपाषाण काल। तो नवपाषाण काल का जो टेन्योर था वो 9000 ईस्वी पूर्व, जो कि विश्व, विश्व के रूप में 9000 से 7000 ईस्वी पूर्व, 7000 ईस्वी पूर्व भारत में और 25000 ईस्वी पूर्व तक, 7000 ईस्वी पूर्व से 25000 ईस्वी पूर्व तक भारत में नवपाषाण काल का टेन्योर है। इस काल में मानव ने खेती करना प्रारंभ कर दिया, यानी मानव के पास दिमाग हो या किस चीज को किस तरीके से करना है, अपनी लाइफ को किस तरीके हम से हम लोग को व्यतीत करना है, किस तरीके से हम लोग को जीना है, तो वो कुछ कुछ इंसान के पास माइंड डेवलप होने लगा। तो जैसे जैसे माइंड डेवलप होने लगा तो उस तरीके से उन लोग का जीवन शैली भी चेंज होने लगा। पहले लोग जानवरों को मार के अपना जीवन व्यतीत करते थे, अपने जीवन बसर करते थे। अब लोगों को खेती करना भी शुरुआत कर दी। तो नवपाषाण काल से ही खेती करना प्रारंभ हुआ और औजार भी इनका अब डेवलप हो रहा है। धीरे धीरे जिस तरीके से समय बढ़ रहा है उस तरीके से हर कुछ डेवलप हो रहा है। तो औजार भी पॉलिशदार पत्थर, पत्थर को भी पॉलिशदार किया जा रहा है। मुख्य पातार कुल्हाड़ी और हड्डियों का औजार, हड्डी का भी औजार ये लोग बनाने लगा। प्रमुख स्थल मेहरगढ़ जो कि पाकिस्तान में है, बुर्ज होम गुफा कराल जो कि कश्मीर में है, और कोलदिहवा जो और महागढ़ उत्तर प्रदेश, चिरांद और सिनुआर ये मुख्य स्थल था। बिहार में जो बिहार का सिनुआर और सतारूढ़ माकडोला जो कि माकडोला जो है वो असम का है, और ब्रह्मगिरी, कोडेकाल, हलूर, मस्की, पिकलीहल, सांगेकल्लू और पेयमपाली जो कि तमिलनाडु में है। तो ये सब नवपाषाण काल का कुछ प्रमुख स्थल था। अब नवपाषाण काल के बारे में विशिष्ट तथ्य देखते हैं। तो मेहरगढ़ पाकिस्तान का बलूचिस्तान जो क्षेत्र था वहां से गेहूं व जौ की खेती का तथा भेड़ एवं बकरी का पालन प्रारंभ करने का साक्ष्य मिला है। जो मेहरगढ़ था पाकिस्तान का जो इलाका है, बलूचिस्तान का क्षेत्र है, वहां से गेहूं व जौ का खेती, मतलब गेहूं का भी ये लोग उपजाने लगा और जौ का खेती होने लगा, और पेट के रूप में भेड़ एवं बकरी को पालने का प्रारंभ का साक्ष्य मिला है। कोल्डिहवा जो कि इलाहाबाद के उत्तर प्रदेश में है, वहां से विश्व में चावल उत्पादन का प्राचीनतम साक्ष्य लगभग 6000 ईस्वी पूर्व में प्राप्त हुआ। बुर्जहोम यानी भुर्ज वृक्ष का स्थान, जिसको बुर्जहोम को भुर्ज वृक्ष का स्थान कहते हैं, या काश्मीरी गर्तावास, गर्तावास यानी गड्ढा घर, हड्डी के औजार, सूक्ष्म पाषाण का पूर्ण अभाव प्रमुख लक्षण है। यहाँ पर कब्र में मालिकों के शवों के साथ उनके पालतू कुत्तों को भी दफनाया जाता था। और गुफा कराल में कुम्हार की गुहा, कश्मीर यहाँ के लोग पशुपालन व कृषि दोनों कार्य में दोनों कार्य करते थे। गुफा कराल के समय में पशुपालन भी, गुफा कराल में जो लोग थे वो कश्मीर के लोग यहाँ थे और जो पशुपालन और कृषि दोनों कार्य करते थे। और बिहार का साइट है जिसका नाम है चिरांद, जो सारण बिहार के पास है। यहाँ भी हड्डियों के औजार प्राप्त हुए, विशेषतः हिरन के सींगों से बने उपकरण। मतलब हिरन का जो सींग होता है वो काफी नुकीला होता है, तो उससे वो लोग अपने औजार के रूप में प्रयोग करते हैं। अब कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स है जो एग्जाम में हमेशा आ जाता है, तो उसको देखते हैं। तो सर्वप्रथम इसी काल में कुत्ते को पालतू बनाया गया था। कुंभकारी सबसे पहले इसी काल में मिलती है, जिसमें बर्तनों को पॉलिशदार कला, मृदभांड, घूसर मृदभांड और चटाई के छाप वाले मृदभांड भी प्रमुख है। पिकनी हल यानी कर्नाटक में यहाँ के निवासी पशुपालक थे, पशु का पालन करते थे। यहाँ पर राख के ढेर एवं निवासी स्थान दोनों मिले। राख का ढेर यानी मतलब ये लोग कुछ खाना वाना बनाने का प्रक्रिया स्टार्ट कर दिया, तब तो राख का ढेर हो रहा है, कुछ भी चीज को जला वला रहा है। अंग्रेज अधिकारी डॉक्टर प्राइम रोज ने कर्नाटक के रायचूर द्वाब से पाषाण काल हथियार का प्रमाण खोजे हैं। कर्नाटक के रायचूर के द्वाब से पाषाण काल, पाषाण काल के हथियार का प्रमाण खोजे हैं। भूगर्भ शास्त्री रॉबर्ट ब्रूस फुट ने चेन्नई के पास पल्लावरम में पाषाण काल के हथियारों की खोज की है। ये ब्रूस फुट के बारे में हम पहले बात कर चुके हैं। सारण के चिरान नामक स्थान पर बहुत मात्रा में हड्डियों के औजार एवं चावल की खेती का प्रमाण मिला है। हड्डियों का औजार जिस तरह से मतलब वो लोग जिस तरीके से डेवलप होने लगे वो अपना औजार को भी डेवलप करने लगे, तो हड्डी का औजार वो बनाए और चावल की खेती का प्रमाण भी मिलता है। भारत ही नहीं बल्कि पूरे विश्व में चावल की खेती प्राचीनतम साक्ष्य इलाहाबाद के जोपनी मांडो से मिला। ये एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है कि पूरे विश्व में चावल का प्राचीनतम साक्ष्य कहाँ से मिला है, तो ये जोपनी मांडो है जो कि इलाहाबाद का क्षेत्र है, वहां से मिला है। यहाँ से पूरा पाषाण काल, मध्य पाषाण काल एवं नव पाषाण काल के सभी साक्ष्य मिले। ये तीनों का पूरा पाषाण काल, मध्य पाषाण काल और नव पाषाण का सभी का साक्ष्य मिलता है। मध्य पाषाण काल की सबसे बड़ी खोज अग्नि के उपयोग की जानकारी थी। अग्नि का लोग खोज किए थे। मध्य पाषाण काल का सबसे बड़ा खोज था, जो कि मानव का ज्ञात सबसे पहला और मानव का जो पता लगाया था तो सबसे पहला जो अनाज था वो जौ था। और मानव द्वारा बोई जाने वाला सबसे पहला फसल गेहूं था। गेहूं को सबसे पहले उन्होंने फसल लगाया था। और मानव द्वारा उपयोग में लाई गई पहली धातु तांबा थी। जो पहली धातु थी वो तांबा थी। तो उम्मीद करते हैं कि आपको वीडियो काफ़ी अच्छा लगा हो। वीडियो को लास्ट तक बने रहने के लिए धन्यवाद। मिलते हैं बहुत जल्द अगले टॉपिक के साथ। जय हिंद, जय भारत।